हेलो दोस्तों, नमस्ते। My Universe Tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। <clears throat> डियर, आज का भी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ आपके पार्टनर की आज रात की एनर्जी। तो आज रात आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए, उनके मन में क्या कुछ चल रहा है आपके लिए, उनका एक्शन क्या होगा आपके लिए, क्या वो कुछ कहना चाहते हैं। तो चलिए देखती हूँ आज रात की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो मैं दिल से यही कहना चाहूँगी आप लोगों को, चाहे वो रिश्ते हो या फ्रेंडशिप हो या फिर जो भी हो, जिनसे भी आप उम्मीद करते हो और वो चीज़ आपको अगर नहीं मिलता है तो उस वक्त मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपके दिल में कैसी आवाज़ आती है। जब आपको अटेंशन नहीं मिलता, इग्नोर किया जाता है, जो आप चाहे वो फ्रेंड सर्किल हो या आपका रिलेशनशिप हो या आपके पार्टनर के बीच कुछ हो रहा है या फिर रिलेटिव हो, पेरेंट्स हो, फ्रेंड सर्किल हो या आपके चाहने वाले हो, जब आप उनको दिल पर रखते हो तो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हो। तो इमोशनल, इमोशनल जो इंसान होता है बहुत इमोशंस भर जाता है, तो ये इंसान टूटने लगता है, ठीक है। और देखिए, मेरे बहुत सारे व्यूअर्स बहुत प्योर सोल हो, अगर आपको मेरा मोटिवेशन अच्छा लगता है, जैसे आप लोग को मैं मोटिवेट करती हूँ, गाइड करती हूँ, क्योंकि ये मैं प्रोसेस बताती हूँ, जो सही है वही बताती हूँ। लेकिन जिन लोगों को अच्छा लग रहा है तो बहुत अच्छी बात है, लाइफ में आगे बढ़िए, जो मैं guidance दे रही हूँ उसको ज़रूर फॉलो कीजिए। लेकिन इतना ज़रूर सोचिए कि कोई जब आपको अटेंशन नहीं देता है तो उस वक्त आप अकेलापन फील करते हो। तो मेरा ही वीडियो नहीं, बहुत सारे आप वीडियोस देखते हो, ठीक है, सिर्फ सुनते हो, सुनते हो, सुनते हो, सोचते हो, सोचते हो, सोचते हो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर इन चीज़ों को देखकर आपके अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन भी होता है और होना भी चाहिए। और मैं जानती हूँ कि हर लोग गाइड नहीं कर सकता, और मैं गाइड इसलिए करती हूँ कि आप लोग के लाइफ में वो खुशी आए, क्योंकि दिल का सोचा हुआ ना इंसान टूट जाता है, कई प्रकार की बीमारियाँ मोल लेता है, क्योंकि इमोशन से भरा हुआ होता है। अंतर आत्मा की सुनते हो, अंतर आत्मा ये नहीं कह रहा है कि सिर्फ आप दिल से सोचो। अंतर आत्मा ये कहता है बाबू कि दिलो दिमाग को बैलेंस कर कर चलो, कंफ्यूज्ड मत हो। अगर किसी ने आपको हट भी किया बाबू, तो उनको पलट कर जवाब उसी के अंदाज में नहीं देना है बेटा, मेरे भाई और बहनों, उसी अंदाज में नहीं देना। आपका अंदाज निराला होगा, यूनिक होगा और खास होगा उनके लिए भी जिन्होंने आपको अपमान किया है, आपकी फीलिंग से खिलवाड़ किया है, आपको टाला है, या आपको ब्लॉक किया है, ब्रेकअप किया है, या किसी और को चुना है, या फिर ये कोई भी हो सकते हैं बाबू, हर इंसान के लिए, सिर्फ पार्टनर ही नहीं, आपके फ्रेंड सर्किल हो, अच्छे और सच्चे इंसान के साथ बहुत सारे टावर आते हैं, सहना मुश्किल होता है, उस वक्त कोई साथ नहीं देता, उस वक्त कोई साथ नहीं देता, सिर्फ ऊपर वाला हम लोग को एक माध्यम बनाता है आप लोग को गाइड करने के लिए, दर्द पीड़ा से दूर करने के लिए, खुद की पहचान बनाने के लिए। ऊपर वाले को ग्रेटिट्यूड दीजिए कि मैं देखिए बोलती हूँ, मैं बोलती हूँ, लेकिन हर वक्त हमारे आसपास एंजल्स होते हैं, ठीक है, हमारे आसपास एंजल्स होते हैं जो हमें गाइड करते हैं और हम हम लोगों को ये चीज़ बोलना होता है। मैं ना चाहकर भी आप लोगों को मैं मोटिवेट करती चली जाती हूँ, तो आप लोग के लिए मैं कर रही हूँ, ठीक है। वैसे तो मैं भी एनर्जी देखकर निकल जाऊँगी, लेकिन ये मेरा कर्म नहीं होगा बाबू। मेरा कर्म है सही दिशा, सही शिक्षा, ज्ञान देना और आपके जीवन को संवारना, और जो आपका लक्ष्य है, जो आप प्राप्त करना चाहते हो, अपने आप पर फोकस कर कर उस चीज़ को मैनिफेस्ट करना। जो संभव नहीं है उसको आप संभव कर सकते हो, जो असंभव है उसको आप संभव कर सकते हो। इसलिए ये मैं नहीं बोलती हूँ, मुझसे बोला जाता है और मैं बोलती हूँ। जब भी हम लोग एनर्जी चेक करते हैं, हमारे आसपास एंजल्स होते हैं, ठीक है, हमें गाइड करते हैं। और देखिए बात सही है कि कड़वी बोल सबको बुरी लगती है, लेकिन जो इंसान आगे निकलता है उनका मकसद है कि लोगों की मदद करना है तो करना है।
उससे उनको फ़र्क नहीं पड़ता। देखो, इंसान सब कुछ सोचना भूल जाता है। Let go करना, लाइफ से let go करना, अपनी ज़िंदगी से निकाल देना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि ज़िंदगी है, सिर्फ सहना नहीं है, बर्दाश्त नहीं करना है, कुछ करना है। लेकिन बराबरी कंपैरिजन उनकी तरह नहीं जिन लोगों ने आपके साथ ऐसा किया, कुछ हटकर, कुछ खास, कुछ यूनिक, है ना। बी पॉजिटिव, बी स्ट्रांग। अच्छे इंसान के साथ बहुत टफ होता है, बहुत टफ जर्नी है। जिनको स्ट्रगल होता है ना, वो वो जानते हैं। लेकिन इसलिए मैं इतना गाइड करती हूँ लोगों का, फैमिली का, पेरेंट्स का, ससुराल वाले का, मतलब आपके पेरेंट्स के फैमिली का, बहुत लोगों का होता है। वर्क प्लेस पे है, गॉसिप है, बहुत तरह की बातें होती हैं, है ना। कोई बात नहीं, मेरी guidance को आप याद रखो। इतना ही कहना चाहूँगी। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स क्या है। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। मेरे व्यूवर्स के पार्टनर्स की आज रात की एनर्जी गाइड करें। देखिए पेज ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर अपने गोल्स पे फोकस हैं और मेरे कुछ व्यूअर्स आपके लिए guidance है कि आप अपने गोल्स पे फोकस करें। इनमें मैच्योरिटी वाली एनर्जी नहीं आनी चाहिए। Three of wands, collective reading होती है ना। देखिए एट ऑफ पेंटिकल्स, आपके पार्टनर अभी करियर पर ज़्यादा फोकस करना चाहते हैं, ठीक है। ऑफर आपकी तरफ भी करना चाहते हैं, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, लेकिन ये सोलमेट की एनर्जी है। हो सकता है इस वक्त आप लोग में बातचीत नहीं हो रही है, चीज़ें छुपाई जा रही है, ठीक है, चीज़ें छुपाई जा रही है बाबू, यहाँ पे ये दिख रहा है। पैशनेट तो आप हो या दोनों ही हो सकते हो, चीज़ें छुपाई जा रही है, है ना, चीज़ें फीलिंग्स को छुपाई जा रही है, जहाँ the devil की एनर्जी है, ठीक है। लेकिन चाहत उभर कर चली आती है। ये इंसान ईगोइस्टिक हो सकते हैं, अपनी पर्सनालिटी का इनको बहुत घमंड है, एटीट्यूड है, ईगो है। मैंने क्या बोला, अगर आप उनके मुताबिक काम नहीं कर रहे हो तो फिर इस अंदाज में आपसे बात करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, चाहे कितना भी हो ये पर्सन सोचता रहता है, लेकिन चला गया है या चली गई है the handman की एनर्जी में। बात तो करना चाहते हैं, चीज़ें छुपा रहे हैं, बातचीत हो सकती है पर चीज़ें छुपाई जाएंगी, क्योंकि दोनों ही कार्ड है कंट्रोल करने वाली। द देखिए चैरियट सक्सेस को दिखाता है, सब कुछ दिखा रहा है, पॉजिटिव कार्ड है, बट कहीं ना कहीं यहाँ भी छुपाई जा रही है और ये पर्सन भी अचानक आपके तरफ कॉल मैसेज कर सकते हैं, आपसे मिलने की बात और कुछ शेयर कर सकते हैं। डेविल डेविल के नीचे आया है टेन ऑफ वॉन्ड्स। तो देखिए बाबू, कुछ के पार्टनर ईगो से डील कर रहे हैं, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर वर्क प्लेस पे किसी और से भी बातचीत करते हैं, ठीक है। ये पर्सन में एटीट्यूड है या फिर ये किसी के बॉस है, ठीक है। आपके साथ धोखा और चीट हो रहा है। बहुत सारे व्यूअर्स अभी अभी आपके साथ धोखा भी हुआ है। कुछ समय पहले हो सकता है किसी की सच्चाई सामने आई है और वो पर्सन आपसे ईगो से डील कर रहा है या कर रही है। कुछ व्यूअर्स आपके साथ करंट सिचुएशन में भी धोखा हो रहा है, ठीक है। और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर इस रिश्ते पे मेहनत करना चाहते हैं। तो कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर की एनर्जी है स्ट्रेंथ, द हर्मिट और एट ऑफ वॉन्ड्स। बहुत सारे व्यूअर्स या आपकी तरफ कॉल मैसेज टेक्स्ट हो चुका है और बहुत सारे व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि अभी भी आपके पार्टनर आपसे बातचीत करना चाहते हैं, ठीक है, कॉल मैसेज टेक्स्ट करना चाहते हैं। लेकिन दीदी के बात मानो, देखो ये जो 2024 है इसमें आप बदलाव करेंगे तो ये साल भी बहुत सारे चेंजेस आप देख पाओगे, ठीक है। तो मेरा काम है गाइड करना, आगे आपका है बाबू कि आप कैसे क्या करोगे। The hermit, eight of wand, strength, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक कार्ड निकालूंगी, गौर कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। मैं इसमें से लेटर्स में से तीन कार्ड्स निकालूंगी, इसमें से एक कार्ड्स आपको चुनना है जो आपके पार्टनर का मैसेज होगा, ठीक है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, थ्री कार्ड्स निकालूंगी, एंजल्स प्लीज गाइड करें। मैं देखना चाहती हूँ वो आज आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, कुछ सच्चाई सामने आ सकती है, ठीक है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, three cards please angels, angels please three cards. देखिए वन, पाइल नंबर वन की एनर्जी है, ठीक है। पाइल नंबर टू उनके पार्टनर का मैसेज, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा, उतना टाइम तक मैं लास्ट में इसे निकालूंगी। Angels please guide three cards, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स, उनका मैसेज। ये भी पिंक ही निकला, तो आप देख सकते हो बाबू, है ना। तो मैंने ये कार्ड आप लोग के लिए इसलिए निकाला है कि आप क्या मैसेज देना चाह रहे हैं वो। यहाँ तो मैं आपको देख ले रही हूँ, बट यहाँ पे आपको अपने इंट्यूशन, इंट्यूशन को फॉलो करना है। इंट्यूशन फॉलो करोगे तो आपको आपके पार्टनर की एनर्जी फील होगी, इसलिए आप अपने अंतरात्मा की इंट्यूशन की जरूर सुने, ठीक है। और मैं यहाँ पे ये क्रिस्टल रखती हूँ, ठीक है।
ये क्रिस्टल और ये क्रिस्टल आप देख लो, ठीक है। वन टू एंड थ्री आपको एक चुनना है। लास्ट में आपका, आपके पार्टनर का मैसेज जरूर बताऊंगी। करंट सिचुएशन में वो एनर्जी निकालने वाली हूँ जिनके पार्टनर इस वक्त आपके साथ धोखा कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, चीट कर रहे हैं, ठीक है। कुछ यहाँ पे ऐसी एनर्जी है, ठीक है। तो मन में थोड़ी पॉजिटिविटी बनाए रखें क्योंकि ये सच्चाई होने जा रही है, स्ट्रेंथ की एनर्जी है, लेकिन आपको पॉजिटिव रहना है। ये सीख है, ज्ञान है, नॉलेज है, ठीक है। हम्म, तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। <clears throat> तो अभी आपको सारे कार्ड्स दिख रहे होंगे, ठीक है। हम्म, ठीक है। हम्म, तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। उससे पहले मैं आपको साइन बता देती हूँ। यहाँ पे है Aries, Leo and Sagittarius, Libra, Aquarius, Gemini, ठीक है। यहाँ पे Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio, ठीक है। यहाँ मेष, सिंह और धनु, मीन, कर्क और वृश्चिक, मकर, वृषभ और कन्या, तुला, कुंभ और मिथुन, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपको या फिर आपको किसी तरह से आपको जानकारी मिली है कि आपके पर्सन आपके साथ चीट कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेरे कुछ व्यूअर्स इस वक्त आपके पार्टनर, कुछ ऐसे पार्टनर हैं जो आपके साथ इस वक्त झूठ बोल रहे हैं, चीट कर रहे हैं और वो ईगो से डील कर रहे हैं कि वो अपने लाइफ में काफ़ी बिजी हैं, ठीक है। और अगर उन्होंने आपसे झूठ बोला है, किसी प्रकार का झूठ बोला है, तो यहाँ पे आपके पार्टनर सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा झूठ जो बोल रहे हैं वो अपने आप से बोल रहे हैं, उनका ईगो बोल रहा है, उनका एटीट्यूड बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इस पर्सन से अगर आप में किसी प्रकार की बातचीत अगर हुई है या किसी प्रकार का आप दोनों में बातचीत होने के बावजूद फाइटिंग हो गई है, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा गुस्से में है, पैनिक वाली एनर्जी है। अगर वो आपके साथ झूठ कर भी रहे हैं, धोखा भी दे रहे हैं, तो वो आपके साथ ईगो से ही डील कर रहे हैं। ये हमारे कुछ व्यूवर्स की एनर्जी है। अपने पावर का उन्हें बहुत ज़्यादा एटीट्यूड ईगो है।
आप लोग में स्ट्रॉन्ग एज गैप भी है। लेकिन ये पर्सन या सोशल मीडिया पे हैं या अपने वर्क प्लेस पे, या ये टीचर प्रोफेसर हो सकते हैं, या आपके ये पार्टनर जो हैं जिनका दोस्ती और प्यार वाला रिलेशन कहीं ना कहीं पुराने समय से चला आ रहा है, या कॉलेज से हो सकता है, ये भी हो सकता है कॉलेज समय से आपका ये प्यार हो, या फिर हो सकता है कि यहाँ पे आपके पार्टनर अभी इस वक्त हो सकता है नया नया दोस्ती हो, नया नया याराना हो, तो ऐसा मुझे कुछ व्यूअर्स के पार्टनर के साथ ऐसा दिख रहा है। ये सोशल मीडिया हो या वर्क प्लेस हो, या फिर हो सकता है कॉलेज हो, या कोई इसमें से प्रोफेसर टीचर भी हो सकते हैं, ऐसी भी एनर्जी है, ठीक है। या हो सकता है इनके अंदर बहुत अच्छी इनके मतलब पोजीशन अच्छी हो और इनका नेम फेम भी हो। लेकिन इस वक्त आपके पर्सन ने अगर आपको एटीट्यूड दिखाया है, ये उनके लिए जो अभी इस वक्त आपके साथ चीट और धोखा करे, ये करेंट सिचुएशन की एनर्जी है कि कुछ समय पहले आप लोग के साथ ऐसा कुछ हुआ है। तो यहाँ पे ये पर्सन आपसे झूठ बोल रहे हैं और अपने ईगो से, अपने एटीट्यूड से आपसे ये बातचीत बंद कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा ये पैनिक है, लेकिन थोड़ा इंतजार कीजिए। इनकी एनर्जी में थोड़ा इमेच्योर एनर्जी है, अभी इनको समझ में नहीं आ रहा है, अभी जोश कहते हैं इसे, जोश, जोश में होश खो देना, ठीक है। लेकिन अगर इन्होंने आपके साथ झूठ बोला है और ये फ्लर्ट कर रहे हैं, किसी से बातचीत कर रहे हैं, अपनी पावर का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, तो ये पर्सन खुश भी नहीं है, खुद के अंदर अपने आप से जेलस फील कर रहे हैं, क्योंकि इनका मन जल रहा है, गुस्सा, पैनिक वाली एनर्जी, द डेविल है और टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। एकदम यहाँ आपके पार्टनर की एनर्जी में अपनी पावर को ही कहीं ना कहीं एक बचपन वाली एनर्जी बनाकर रखा हुआ है, मतलब कि इनमेच्योर वाली एनर्जी, ठीक है। पैसा तो चाहिए, पैसे फोकस पे, गोल्स पर बहुत ज्यादा फोकस है, मेहनत हार्ड वर्क में कमी नहीं है, बट ये आपसे झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। ये किसी और से बातचीत कर रहे हैं, ये कहीं भी हो सकता है। मुझे सबसे ज्यादा डियर यहाँ पे ये है वर्क प्लेस या फिर सोशल मीडिया, ये मुझे बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, या कॉलेज स्कूल से रिलेटेड भी कुछ ऐसी इनकी दोस्ती हो सकती है, या फिर दोनों एक साथ वहां पे कॉलेज में हो, टीचर में, या कहीं भी ये पढ़ाते भी हों, या ये वर्क प्लेस सोशल मीडिया, ये एनर्जी यहाँ स्ट्रांग निकल कर आ रही है। लेकिन अगर इन्होंने आपसे झूठ बोला और उनको लग रहा कि इनकी झूठ पकड़ी गई और आपसे फाइट वगैरह हुआ है, कुछ सच्चाई मालूम हुआ है, तो ये पर्सन अंदर से पैनिक एनर्जी में है, और बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, आपसे फाइट हो जाना और इनके लाइफ में चोरी पकड़ी पकड़ी जाए तो ये इंसान हार जाता है, ठीक है? क्योंकि रहता है आपसे प्यार और प्यार बेशुमार, अनकंडीशनल लव, लेकिन कहीं ना कहीं ये पर्सन आपसे एटीट्यूड से, गुस्सा से, ईगो से बात करे, जबकि ये आपसे पूरी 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 एनर्जी में देखा जाए कि आपसे झूठ कर रहे हैं, आपके साथ चीट कर रहे हैं। सेवन ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे आप देख लो फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, ठीक है। अब ये पर्सन के अंदर देखा जाए तो थोड़ा ठहर जाइए, इनको भी इंतजार है कि आप बात करोगे ना, आप समझ लोगे ना, तो ये भी थोड़ा वेट कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये बंदा ऐसा नहीं कि मेहनत नहीं करता है, ये बंदा या बंदी जो भी अपना काम पर बहुत फोकस है, अपने काम पर बहुत मेहनत कर रहा है, हार मानने वाला इंसान है, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो इनको ट्रिगर करी और ये पैनिक भी हो रहे हैं और इनको बहुत प्रेशर और बर्डन महसूस हो रहा है। अगर आप में कुछ ऐसी बातें हुई हैं कि तुम धोखा दे रहे हो, मेरे साथ चीट कर रहे हो, मुझे ये जानकारी मिली है, वो जानकारी मिली है, तो ये पर्सन की एनर्जी ऐसी है कि अगर आप इनसे बोलोगे अभी ना तो पलट कर आपको ये जवाब दे देंगे कि तुम भी तो वैसे ही हो, ठीक है। तो यहाँ किसी प्रकार का गॉसिप भी है, ठीक है, किसी प्रकार का मतलब आपको लेकर बातें भी हो रही हैं, लेकिन ये पर्सन खुश दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्योंकि है ये अग्रेसिव एटीट्यूड, जेलसी, गुस्सा, ईगो और धोखे और दूध, बहुत सारी बातें ये छुपा रहे हैं। तो ये मेरे कुछ व्यूअर्स के साथ ऐसा हो रहा है, लेकिन मैं कहना चाहूंगी थोड़ा इंतजार कीजिए और फिर तमाशा देखिए। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, ये बंदा या बंदी ये खुद ही आपकर आपसे बात करेगा। हो सकता है कि आप दोनों में लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स इस एनर्जी में बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके साथ चीट कर रहे हैं। हो सकता है ये आप भी इनसे सोशल मीडिया पे मिले हो या वर्क प्लेस पे मिले हो, या फिर ये आपके बॉस हो सकते हैं, या आप दोनों में एज गैप हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये पर्सन खुश नहीं है, ईगो की वजह से अपने आप ही अंदर ही अंदर जेलस फील कर रहे हैं और अंदर अंदर ज्वालामुखी पर्वत की तरह ये फटना भी चाहते हैं। तो ये पर्सन अभी हार रहा है, थक रहा है, लेकिन ये बदलेगा, ये बदलेगी, ठीक है। इतना तो एनर्जी है कि वो आपकी तरफ आएगा ही आएगी ही। लेकिन इस वक्त ये पर्सन ने आपसे झूठ बोला है, चीट किया है और बात को छुपाने के लिए आपके ऊपर ईगो से, एटीट्यूड से बात कर रहा है या करे कि मैंने गलती तो किया ही नहीं, मैं तो काम पे बिजी रहता हूँ, मैं तो मेहनत करता हूँ। ये मेल और फीमेल दोनों ही हो सकते हैं, ठीक है। मैं तो काम कर रहा हूँ, मैं अपने काम पर फोकस हूँ, मुझे टाइम कहाँ है, तुम मेरे साथ ऐसा करते हो, तुम मेरे साथ ऐसा करती हो।
क्योंकि ये बात को छुपा रहे हैं और आपसे इस तरह से बात कर रहे हैं कि जैसे इन्होंने कुछ गलती की ही नहीं, जबकि इन्होंने की है, ठीक है। और अपनी पावर का इस्तेमाल करते हैं आप पर गुस्सा और ईगो दिखाकर। तो ये डेविल की एनर्जी और टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी और पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, ये इंसान काम पर भी फोकस है और अपनी लाइफ में कुछ और भी कर रहे हैं। तो कहने का मतलब अगर आप इनको ऐसा करें तो इनके अंदर खलबली सी मची है, उथल पुथल सी मची है कि तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, तुमने ऐसा मुझे क्यों बोला, ठीक है। अब ये पैनिक भी है, गुस्सा भी है, अग्रेसिव भी है, खुद को ट्रिगर भी कर रहे हैं। मुझे, आपके पार्टनर के, मुझे कोई कह नहीं सकता कि मैं फ्लर्ट करता हूं या करती हूं, मैं मैं हूं। तो थोड़ा इनका अहम और घमंड बोल रहा है, इनकी पावर बोल रही है। ये पावर ज्यादातर आप पर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये पावर सबसे ज्यादा आप पे इस्तेमाल करते हैं। अब इनको प्रेशर दिख रहा है, बर्डन दिख रहा है कि मैं क्या करूं, अब तो हो गई, अब करूं तो क्या करूं। तो मैं यहाँ कहना चाहूंगी बाबू, थोड़ा इंतजार, फिर देखना ये बंदा या बंदी आपकी तरफ आएगा ही आएगा और ये आपसे बात करेगा ही। ये गलतियों में बहुत गलती कर जाते हैं, ब्लेम आपको देते हैं, फाइट ईगो आपसे करते हैं और ये कहते हैं मुझसे तो गलती हुई ही नहीं है। तो यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके साथ इस वक्त गलत हो रहा है, लेकिन थोड़ा वेट, थोड़ा पेशेंस, थोड़ा कंट्रोल, ठीक है। अब चलिए मैं इस तरह की एनर्जी में आती हूँ। तो मैंने भी ऐसे ही बोला कि ये पर्सन जितना ईगो एटीट्यूड दिखा रहा है ना या दिखा रही है ना, ये बात करेगा या करेगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आ गए हैं six of cup, no contact situation, या एक दूसरे को किसी ने ब्लॉक करके रखा है या चारों तरफ से ब्लॉक करके रखा है, लेकिन यहाँ पे आप उनसे छुपा रहे हो, वो आपसे छुपा रहे हैं, यहाँ भी वही एनर्जी आई है। तो मन में दोनों के ही चल रहे हैं कि आखिर क्या छुपाया जा रहा है। मेरे बहुत सारे व्यूअर्स आपको पता लगा ये पर्सन, इस पर्सन को कुछ जानकारी मिली हो या ना मिली हो, लेकिन इनकी निगाहें आपकी तरफ है। देखो इनकी निगाहें आपकी तरफ है, क्योंकि कितना भी आपसे झूठ बोल ले, कितना भी चीट कर ले, ये बंदा आपको भूल नहीं सकता, क्योंकि इनके दिल और दिमाग पे रहते हुए तो उनको हेडक होता है, माइग्रेन होता है, पेन होता है, हेडक होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रेस होता है, चक्कर भी आते हैं। ये थक चुका कि मैं क्या करूं। अगर आप दोनों के बीच में ऐसा हुआ भी है करंट में या पहले भी हुआ है, ये पर्सन नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन, ये आपसे बात करना चाहते हैं, ऑफर करने की सोच रहे हैं, लेकिन आप उनसे क्या छुपा रहे हो। कुछ व्यूअर्स आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हो, ठीक है, और ये पर्सन आपको स्पाई भी कर रहे हैं, पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये पर्सन को अगर किसी तरह की आपकी जानकारी मिली है आपको लेकर कि आप कुछ कर रहे हो, ठीक है, तो ये पर्सन सोचे मैं क्या करूँ, समझ में नहीं आ रहा, बात कर लूँ या ना करूँ। ये अचानक से कॉल मैसेज करने वाला बंदा या बंदी है, देखिएगा ये अचानक से आपके तरफ यू टर्न लेंगे, ठीक है, एकदम अचानक से लेंगे क्योंकि यहाँ वही वाइब्रेशन आ रही है। ये अब आपके लिए काफी पैशनेट होने वाले हैं, ठीक है, ये पर्सन काफी आपके लिए पैशनेट होने वाले हैं और आपकी तरफ बढ़ने वाले हैं। कॉल मैसेज कर सकते हैं। नाइट ऑफ कप्स के प्यार ऑफर करना चाहते हैं, थक चुके हैं, हार चुके हैं, ये कहीं नहीं जाएंगे, ये आपकी तरफ ही आएंगे। अगर बहुत सारे व्यूअर्स अभी भी आपके साथ धोखा और चीट हो रहा है तो थोड़ा आप वेट कीजिएगा। कुछ व्यूअर्स आपके साथ इस वक्त हो रहा है कुछ गलत, तो आप थोड़ा वेट कीजिएगा, फिर देखिएगा खुद को बदल कर। तो इस पर्सन की मैं देख पा रही हूँ कि आने वाले टाइम में इनको, इनके साथ भी वही चीज घटनाएं घटित होगी जो आपके साथ इन्होंने किया है, ठीक है। पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, द लवर्स की एनर्जी, किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी। देखिए जैसे जैसे एनर्जी है, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपको प्यार ऑफर करना चाहते हैं। काफी टाइम से ये पर्सन अटके हुए थे, समझ में नहीं आ रहा था क्या करें, ठीक है। अब ये पर्सन आपको ऑफर करना चाहते हैं, रिश्ते को पहले से बेहतर करना चाहते हैं, अपने इमोशंस और लव को, इमोशंस को बहुत अच्छे से हैंडल कर आपको ऑफर करना चाहते हैं और ये आपसे मिलना चाहते हैं, पहले से बेहतर करना चाहते हैं रिश्ते को। लेकिन देखिए इनके मन में भी कुछ ऐसी बातें हैं कि आप किसी से बात करते हो या इनको किसी से जानकारी मिली हो कि आप झूठ बोल रहे हो, आपके लाइफ में कोई तीसरा है, आप उनसे बात करते हो, कोई ऑप्शन है या कोई है जो आप उनसे बात करते हो, तो आप ऐसा उन्हें भी लगता है कि कहीं आप उनसे झूठ तो नहीं कह रहे हो। तो ये पर्सन थक जाता है कि क्या करूं, लेकिन थकने के बाद कह रहा है कि मुझे आगे बढ़ना है। तो बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे आपके पर्सन आने वाले हैं, कुछ लोग के रीयूनियन होने वाली है, ठीक है। एक्शन की एनर्जी है, द हाई प्रीस्टेस, यहाँ पे छुपने छुपाने वाली बात बहुत आ रही है, या आप उनसे कुछ छुपा रहे हो या वो आपसे छुपा रहे हैं। यहाँ पे बहुत स्ट्रांग है कि दोनों ही कुछ ना कुछ छुपा रहे हो, लेकिन प्यार दोनों को ही देख पा रही हूँ। सोच एक दूसरे के लिए जो है लव वाली है, ठीक है, इमोशंस वाली है, थोड़ी रोमांस वाली भी है, ठीक है। आपके पार्टनर आपको स्पाई कर रहे हैं कि वो आपको देखे जाने और आपको वो प्यार ऑफर करें। तो यहाँ बोल दूं कि कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आपकी अगर स्ट्रेंथ बढ़ी है तो उनके अंदर भी विल पावर बढ़ने वाला है, आपके तरफ वो आएंगे। लेकिन कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर द हर्मिट की एनर्जी में है, ईगो, गुस्सा, जिद, अग्रेसिव, पैनिक की एनर्जी में है, ठीक है। वो ईगो एटीट्यूड दिखा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मैं तो दिन भर काम करता हूं या करती हूँ, तुम मुझ पर शक कैसे कर सकते हो, ठीक है, इस तरह की एनर्जी। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर बातचीत भी करने वाले हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे जिनकी जिनकी बातचीत होगी, मुलाकात होगी, कॉल, टेक्स्ट मैसेज भी आएगा, कमेंट में जरूर लिखिएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके तरफ कॉल मैसेज के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अगर इसमें से किसी पार्टनर की फीलिंग्स एनर्जी आती है, कॉल मैसेज आता है, तो थोड़ा बचिएगा, क्योंकि इनके अंदर एंजाइटी भरा वो गुस्सा, पैनिक, अग्रेसिव एनर्जी है, ये आप पर गुस्सा भी उतार सकते हैं। और इधर की एनर्जी में नहीं, इधर की एनर्जी में प्यार है, इमोशंस है, थकावट है कि मुझे मेरा प्यार चाहिए। तो इस एनर्जी में प्यार चाहिए और इस एनर्जी में गुस्सा, जिद और ईगो बहुत है बाबू, ठीक है। तो चलिए, बहुत सारे व्यूवर्स थोड़ा बच के रहिएगा और बहुत सारे व्यूवर्स आपके कॉल मैसेज आने वाले हैं, रीयूनियन होने वाली, एक्शन होने वाली है, लेकिन चीजें दोनों तरफ से छुपाई जा रही है, ठीक है। <clears throat> वन मिनट। <clears throat> तो किसी के पार्टनर हर्मिट मूड में है तो समझिए कि इसमें अभी थोड़ा सा गुस्सा है, मूड स्विंग से कभी भी ये कॉल मैसेज कर सकते हैं। और बहुत सारे व्यूवर्स इधर की है कि रीयूनियन स्पाइक करें, पैशनेट एनर्जी ऑफर करना चाहते हैं, आप क्या छुपा रहे उन्हें जानने की जरूरत है, ठीक है। अब जिन्होंने पाइल नंबर वन को चुना है, आपके पार्टनर का मैसेज देख लो, ठीक है। आपके पार्टनर क्या मैसेज देना चाहते हैं जिन्होंने पाइल नंबर वन चुना है। गिव मी अ चांस। तो पाइल नंबर वन, आप अपने पर्सन को भाव नहीं दे रहे हो, अटेंशन नहीं दे रहे हो, ब्लॉक किया है, बातचीत नहीं कर रहे हो, या फिर हो सकता है कि वो आपसे झूठ बोल रहे हैं, बातें छुपा रहे हैं, आपको क्लियरिटी नहीं दे रहे हैं। तो कुछ व्यूवर्स यहाँ पे आप उन्हें मौका बिल्कुल नहीं दे रहे हो और आपके पर्सन कहना चाहते हैं कि मुझसे एक बार बात कर लो, मुझे एक बार मौका दो, रिश्ते सुधारना चाहता हूँ, रिश्ते निभाऊंगा, जो भी प्रॉब्लम्स है उसे बैलेंस करूंगा। तो ये pile number one, give me a chance, ठीक है। तो पाइल नंबर वन अगर ये सही है तो कमेंट में लिखेंगे, ये आपका इंट्यूशन है क्या, क्योंकि द हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है। Pile number two, be strong. देखिए आपके पार्टनर स्ट्रेंथ की एनर्जी आई है यहाँ पे। पाइल नंबर टू, आपके पार्टनर कहना चाहते हैं कि आप चिंता ना करें, चीजें सही होंगी, जो भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उन पर शक ना करें, डाउट ना करें, आने वाले टाइम में सब कुछ सही कहेंगे, बस तुम स्ट्रांग रहो, क्योंकि तुम मेरी स्ट्रेंथ हो, तुम मेरी पावर हो, मैं तुम्हें रिस्पेक्ट करता हूं, प्यार करता हूं, बट हम दोनों में गलतफहमियां नहीं होनी चाहिए। तुम मेरी स्ट्रेंथ हो, इसलिए तुम स्ट्रांग रहो, हमारा टाइम भी आएगा और हम दोनों एक होंगे। तो ये पाइल नंबर टू वाले की एनर्जी जिनके पार्टनर ने मैसेज दिया आपको। पाइल नंबर थ्री, जिन्होंने पाइल नंबर थ्री को चुना है, ओहो, अच्छा, ये एटीट्यूड वाली एनर्जी है, ठीक है। ये जो ईगो से डील कर रहे हैं ना आपके पर्सन, वो कह रहे हैं मैं खुश हूं, जैसा हूं, जहां हूं, जैसे हूं, खुश हूं। तो ये जेलस है, अग्रेसिव है, पैनिक है, एटीट्यूड है, झूठ है, छुपा रहे हैं बातों को, या फिर आप दोनों में फाइटिंग और झगड़े हुए हैं किसी और वजह से। तो ये एटीट्यूड और इनका ईगो कह रहा है मैं खुश हूं, मैं फाइन, मैं मतलब ये कहना चाहते मैं बिल्कुल खुश हूं, तुमसे दूर होकर मैं खुश हूं। ये इनका जेलसी बोल रहा है, ईगो बोल रहा है और इनकी झूठ बोल रही है, इनका एटीट्यूड बोल रहा है। तो point number three, I am fine, तो ये खुश है अपनी जिंदगी में। तो थोड़ा वेट कीजिए, ये कभी भी कहीं भी ये पर्सन आपको देखकर रह नहीं सकते, कभी भी किसी समय ये इनका मूड के ऊपर डिपेंड करता है कि कब कहाँ कैसे आपको ये कॉल मैसेज करे, कभी भी ये कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ईगो से इनका शब्द निकल रहा है मैं खुश हूँ, ठीक है, I am fine, but ऐसी एनर्जी नहीं है, ये पैनिक है, ये एटीट्यूड है, ईगो है, ये झूठ है, प्रेशर है, बर्डन है। थोड़ा इंतजार कीजिए, ये कभी भी किसी समय कैसे भी आपसे ये बात कर सकते हैं कि क्योंकि अभी इनके ऊपर ईगो चल रहा है, है ना। तो ये है जी आज रात की एनर्जी आपके पार्टनर की, तो इनसे बचिएगा। और बहुत सारे व्यूअर्स प्यार का इजहार होने वाला है, ऑफर होने वाला है, आपके पार्टनर आने वाले हैं, कॉल मैसेज आने वाला है, आपको स्पाइक कर रहे हैं लेकिन आपके बगैर ये थका हारा हुआ महसूस कर रहे हैं। तो ये है रात की एनर्जी। अगर जो मैसेज आपका है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, guidance को फॉलो कीजिएगा। Thank you so much and God bless you.